सफलता हासिल की भारती अंत्रिक्षनु संधान संगठन याने इसरों ने गुरुवार को नवीनतम संचारो पग्रह जीसेट 6 का प्रक्षपन किया 416 टन वजनी और 50 मिटर उचे भारतीय रॉकेट जीसेट 6 को लॉंच किया गया जीसेट 6 को लेकर जाने वाले भू समकाली को पग्रह प्रक्षपन यान यान जीसेट 6 को प्रक्षपन किया गया जीसेट 6 इसरों की और से बना गया भारत का 25 भू स्थातिक संचारो पग्रह है ये जीसेट सिरीज का बारवा उपग्रह है इसरों के मताविक जीसेट 6 सामरिक उपियोग करताओं के लिए सी बैंड में एक राष्ट्रिय वीम और एस बैंड में पांच स्पाट बीमों के जरिए संचार सुविधा प्रदान करता है जीसेट 6 उपग्रह का एक अत्याधूनिक पहलू इसका S-Band का खुलने लायक एंटीना है जिसका व्यास 6 मीटर है इस रोग की और से तयार किया गया ये सबसे बड़ा उपग्रह एंटीना है और प्रदान मंतिर नरेंद्र मोदी ने जीसेट 6 के सफल प्रक्षेपन पर वज्ग्यानिकों को बढ़ाई दी है हमारे वेग्यानिकों की एक और बड़ी उपलब्धी जी सेट छे की सफल प्रक्षपन पर इस्रो को धेर सारी बढ़ाई और हमारे साथ हमारे समयाता फिलिप मैंत्यू जोड़े हुए है फिलिप किस तरह से कहा जाए ये कितनी बड़ी काम्याबी कितनी बड़ी उपलब्धी है भारत के लिए फिलिप आप अगर हमारे आवाज सुन पा रहे हैं तो ये बताएं कि ये जो उपलब्धी है जो इस्रो ने आज उपलब्धी हासल की है ये भारत के लिए किन माईनों में हैं, किन माईनों में खास है? किन माईनों किन माईनों, किन माईन खते ऐसमा में, बाजनों को अथनों से इसरो फुटते ये लावनों में गया ये वाय, इसने तरके किन में खुटते हैं, किन भी Gपी बियू करega मता तो चाहर लाइब है, मिपोशस् casa झालित का लांनों मिप्रेश खाफ हैं, इससल्वे उक और यह भी बताएं कि यह जो सिटलाइट है इसका सिर्फ जो यूज रूज वो सिर्फ आन्म फोर्स के लिए है या फिर जो कॉमन मैन है उनके लिए भी हो पाएगा प्रेण्सट नटने स्विज़ टेड़ी है जी करेंग और शोस्तिज ढाश्ट? प्रेंए वत्सावART ज सेखर पासेıkitter प्रेखिशन सानिली के अढ़ले कि inh daienne Такी तेन पूति अर्मा नेसे बाश्ट सेखरेख व्र और rat बहुत बहुत शुक्रिया इस नमाम ताज़ा अप्डेट्स के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया